नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज इकतालीस वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है, वर्तमान समय में ये अपना कार्य कर रहे हैं, आगे के जीवन के बारे में जानना चाहते हैं और हथेली पर क्या अच्छी खराब अवस्था बनी है, इन सारे महत्वपूर्ण विषय पर जानना और मेन चिंता का कारण और मेन दिखाने की वजह इनके हथेली पर मौजूद जीवन रेखा को लेके है। जीवन रेखा इनको बहुत छोटी दिखाई पड़ती है, तो ये बड़ी चिंतित है, इनकी वाइफ भी चिंतित है और ये भी चिंतित है कि आखिर इसका क्या अर्थ है। और किसी व्यक्ति ने कह दिया है कि ये जीवन रेखा आपको नुकसान देगा, ये जीवन रेखा अल्पायु को बताता है, तो क्या ये सच है? एक महत्वपूर्ण सवाल। तो अब आप हमारे पास आ गए, अपनी सारी चिंताओं को छोड़ दीजिए और सारी ही चिंताओं को दूर रख के आप हमारे विश्लेषण को देखिए, चिंताएँ आज खत्म हो जाएँगी। जानकारी के अभाव में लोग चिंता करते हैं, जानकारी के अभाव में लोग गलत बात को संबोधित करते हैं, जानकारी के अभाव में लोग नेगेटिव ज़्यादा हो जाते हैं। तो नेगेटिविटी आपको उसी पल से मारना शुरू कर देती है, आज दस साल के बाद क्या होगा इस बात की चिंता को लेके। तो यहाँ पर इस बात की चिंता को ना लेके आप चले कि दस साल के बाद क्या होगा, चीज़ों को आज वर्तमान में समझ ले, कर्मकांड को स्टार्ट कर दे, जीवन पर से परेशानी खत्म हो जाएँगी, जीवन पर से समस्याएँ खत्म हो जाएँगी। पहले तो इस चीज़ को हम वेरीफाई करते हैं कि इनकी जीवन रेखा क्या बता रही है, क्या सार्थकता है, क्या निरर्थकता है, क्या उस व्यक्ति के बात में सच्चाई थी, क्या ये आपके हथेली पर जो स्थितियां बता रही है उस बात में सच्चाई है। तो आइए देखते हैं। तो यहाँ पर ये एक जीवन रेखा नजर आ रही है, यहाँ पर आके स्टॉप, यहाँ पर आके ये रुक चुकी है। उसके बाद अगर मैं देखूं तो इसके बाद जीवन रेखा है नहीं। बहुत कोशिश किया मैंने देखने का, बहुत दूरबीन लगा के देखा, बहुत जूम करके देखा, मुझे इसके बाद जीवन रेखा नजर नहीं आई। पहले दिक्कत तो ये हो गई। अब ठीक है, कोई नहीं, अब हम आगे विचार कर लेते हैं। और तो यहाँ पर जब मैंने और जूम करके देखा तो मुझे साइड से एक मंगल रेखा दिखी, लेकिन इसमें कोई सार्थकता नहीं थी, इसमें कोई विशेष सार्थकता नहीं थी। चलो ये बातें भी यहीं पर खत्म हो गई। अब इसके बाद एक रेखा ही नजर आई। अब बहुत मन में सवाल उठते हैं, आपके भी उठ रहे होंगे, हमारे भी उठ रहे थे, चूंकि मैंने इतना हाथ का अध्ययन किया है तो सवाल उठते हैं और ख़त्म हो जाते हैं, क्योंकि इसका लॉजिकल उत्तर देने का क्षमता भी है मेरे में। तो यहाँ पर ये भाग्य रेखा अगर होगी तो क्या जीवन रेखा का कार्य करेगी? अगर ये जीवन रेखा होगी तो किस प्रकार की जीवन रेखा है ये? तो आपकी जानकारी के लिए बता दूं, जब हस्तरेखा को देखा जाता है तो जीवन रेखा केवल और केवल आयु को नहीं बताता, और अगर जीवन रेखा छोटी हो तो यह अल्पायु को भी नहीं दर्शाता, और अगर जीवन रेखा बड़ी हो तो यह दीर्घायु को भी नहीं बताता। इसका अर्थ ये हुआ कि अगर आपकी जीवन रेखा छोटी है तो डरने की आवश्यकता नहीं है। नेगेटिव ज़रूर होता है जिसमें आयु भी शामिल होता है, दुर्घटना भी शामिल होता है, फाइनेंशियल लॉस भी शामिल होता है, और बड़ी बड़ी जो भी आपकी नेगेटिव चीज़ें हैं वो भी शामिल होता है, सिर्फ आयु का परिचय नहीं कराता। तो यहाँ पर ये जीवन रेखा संभावनाएं हैं कि ये इसका कार्य कर सकती हैं, और लगभग ये 50 के बाद जीवन रेखा नहीं दिख रही है तो हल्का हल्का इधर बढ़ को जा रहा है। तो कभी-कभी मैंने ऐसा भी हाथ देखा है कि मान लिया जाए आपकी आयु 41 वर्ष है तो जब 42 के होंगे थोड़ी और बढ़ जाएगी, जब 44 के होंगे थोड़ी और बढ़ जाएगी, जब आप 48 के होंगे तो थोड़ी और बढ़ जाएगी, जब आप 50 में पहुंचेंगे तो ये सट जाएगी। ऐसा भी हाथ देखा है। तो यहाँ पर पॉजिटिव होप लेके चलना है, चूंकि ये एक रेखा थी, अगर ये एक रेखा नहीं रहती तो फिर पॉजिटिव होप नहीं, एक नेगेटिव होप रहता, तो आप मेरे से हाथ दिखा ही नहीं पाते अगर नेगेटिव होप रहता तो। समझिएगा, बहुत लॉजिकल बात है। तो यहाँ पर चांसेस पूरे हैं। अब आपके मन में यह द्वंद्व उठ रहा होगा, गुरुजी चलो आपने तो कह दिया, आपने एक क्वेश्चन मार्क भी लगा दिया कि यहाँ पर यह बढ़ सकती है साल बाई साल, साल दर साल इस जीवन रेखा में तरक्की हो सकती है जैसे आपके जीवन पर होता है। तो मैं इसके अर्थ को क्या समझूं कि ये तरक्की हो ही जाएगी कि नहीं, तो इसको भी स्पष्ट कर देते हैं अपन। यहाँ पर कुंडली देख के मैं आपको क्लियर कर दूंगा, चांसेस पूरे बन रहे हैं ठीक रहने के। अगर थोड़ा बहुत रेमेडी करके जो आप अपने पॉजिटिव प्लैनेट्स का रेमेडी करके चीज़ों को और गहराई पूर्वक ठीक कर पाए तो और कर दिया जाएगा। तो यहाँ पर बहुत बड़ा पॉजिटिव होप है, एकदम डरने की आवश्यकता नहीं है, एकदम परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। और मैं आपको कुंडली देख के चीज़ों को और गहराई पूर्वक क्लियर कर दूंगा। चलो ये डाउट्स क्लियर हो गए, और डाउट्स क्लियर हुए पॉजिटिव की तरह, डाउट्स क्लियर हुए पॉजिटिविटी की तरह। इसका अर्थ ये हुआ कि आपकी जीवन रेखा के समतुल्य एक और रेखा है जो जीवन रेखा का कार्य कर सकती है। बहुत लोगों के जीवन पर यह कार्य करती है, बहुत लोगों के जीवन पर यह कार्य करती है, पॉजिटिविटी का कार्य करती है। इसके रहने बाद जीवन में तरक्की होती है, एकदम होती है। तो यहां पर से देख लिया आपने। अब और आगे विचार करते हैं कि और क्या-क्या चीजें हैं आपके हथेली पर पॉजिटिव में और नेगेटिव में। चलिए, अगर मैं पॉजिटिव चीज की बात कर लूं, पॉजिटिविटी क्या है, तो पॉजिटिव चीज में देखो शुक्र बड़ा बढ़िया है आपका, शादी के बाद भाग्य होता है। और आपको मैं एक जानकारी के लिए बता दूं कि वाइफ के भी भाग्य से जातक के जीवन में तरक्की होती है, पति की आयु लंबी हो जाती है। मंगल दोनों बढ़िया है, हाईली एनर्जेटिक है आप। चंद्रमा बढ़िया, मतलब प्लैनेट्स अच्छे कंडीशंस में है। रेखाओं की बनावट थोड़ी गड़बड़ है, अगर रेखाओं की बनावट ठीक रहती तो फिर तो कोई दिक्कत ही नहीं है, फिर तो कोई परेशानी ही नहीं है, फिर तो कोई समस्या ही नहीं है। मतलब आपकी पॉजिटिविटी प्लैनेटरी कंडीशंस को लेकर जो कि बड़ी शानदार है, बड़ी अद्वितीय है, बड़ी ज़बरदस्त है, एकदम चमत्कारी है, इसमें कोई डाउट नहीं है। अगर मैं आगे विचार कर लूँ और क्या-क्या चीज़ें आपके हाथ पर है तो वो भी मैं बता देता हूँ आपको।
तो अगर और पॉजिटिव देखो तो हल्की हल्की सूर्य रेखा बन रही है, फिलहाल बहुत सार्थक नहीं है। भाग्य रेखा भी हल्की हल्की है, काम चलने लायक बढ़िया है, विदेशी धरती से धनलाभ के योग बने हैं। तो ये सब पॉजिटिव में आएगा जो हल्की हल्की सार्थकता के साथ बन रही है। अब हम बात करेंगे नेगेटिव चीज़ को लेके। जीवन रेखा को क्लियर कर दिया है मैंने। अगर मैं नेगेटिव चीज़ की बात कर लूँ तो नेगेटिविटी में बुद्ध रेखा का अभाव है, सूर्य रेखा भी बहुत सार्थक नहीं है, भाग्य रेखा ठीक है, बाकी कुछ और तरक्की की रेखा हाथ पर नहीं है। मतलब जातक को काफ़ी परिश्रम करना पड़ता है, जातक को काफ़ी श्रम करना पड़ता है जीवन पर आगे बढ़ने हेतु। जातक स्ट्रगल करके ही ज़िंदगी पर आगे बढ़ते हैं, सफलता को प्राप्त करते हैं। ये वाली चीज़ें भी मुझे आपके हथेली बता रही है, ये वाली चीज़ें भी मुझे आपके हथेली दिखा रही है। हाँ, ये नेगेटिविटी है कि जीवन आपकी अस्थिरता के साथ रही है, जीवन में थोड़ी तरक्की कम होती है, जीवन में थोड़ी सफलता कम होती है। ये एक नेगेटिविटी तो है आपके हाथ पर। खैर कोई बात नहीं, ये सामान्य बात है। अब अगर हम आगे विचार कर ले और क्या-क्या चीज़ें आपके हाथ पर है तो उस चीज़ को भी हम गहराई पूर्वक समझा देते हैं, गहराई पूर्वक बता देते हैं ताकि आपको देख समझने में मदद मिले। तो जीवन रेखा से आगे की लाइफ को क्लियर करेंगे। तो ये हो गई माइंड रेखा, ये लाइफ लाइन। तो ये क्या इंडिकेट करती है, तो यहाँ पर देख लीजिए, ये इंडिपेंडेंट आप बचपन में हो गए, ऐसे व्यक्ति बचपन में इंडिपेंडेंट हो जाते हैं। यहाँ पर एक प्रगति की रेखा है तो ये इंडिकेट करे जातक के जीवन में तरक्की, प्रगति, एक तरक्की की रेखा लगभग ये आपके बीस इक्कीस में थे तरक्की हुई होगी, फिर एक चौबीस में था, उसके बाद भी जीवन रेखा ठीक ठाक चल रही थी, बस चल रही थी, काम मिल रहा था, हो रहा था, नहीं हो रहा था, मतलब कोई खास बड़ी तरक्की नहीं मिल रही थी, बस चल रहा था। इसके बाद अगर मैं देखूँ तो यहाँ पर एक तरक्की की रेखा लगभग आपके बत्तीस वर्ष में था, उसके बाद भी जीवन रेखा ठीक, पचास के बाद नहीं दिख रही है। अगर ये यहाँ के मिल जाती है तो बड़ी बढ़िया, नहीं भी मिलती है तो ये जीवन रेखा भी कार्य, ये जीवन रेखा का भी कार्य कर सकती है, इसकी वेरिफिकेशन के लिए मैं बता दूंगा। बाकी मंगल रेखा बड़ी अच्छी है, शानदार है, लग्जूरियस लाइफ के पूरे योग बने हैं। बाकी शुक्र पर ये लाइंस मनी मैनेजमेंट प्रबल है, काम करो अथवा ना करो, जिस प्रकार का आपका शुक्र है जीवन पर धन की दिक्कत कभी नहीं होगी। यहाँ पर कुछ लाइंस है तो ये इंडिकेट करे थोड़ी चिंता करते हैं, सामान्य है, शुक्र मंगल प्रबल है तो कंफर्टेबल लाइफ तो रहती है, शादी के बाद की भाग्योदय तो होती है, लग्जूरियस लाइफ के पूरे योग है। हाँ, थोड़ा हार्डपन है हथेली पर, थोड़ा शारीरिक श्रम करना पड़ता है, शारीरिक श्रम को लेके भी चीज़ें हथेली पर दिख रही हैं। वैसे गुलाबी धन को अट्रैक्ट करती है, ज़बरदस्त थंब है, स्ट्रांग इच्छा शक्ति, यवा आकृति जैवी सपोर्ट की आवश्यकता पड़ेगी मिल जाएगी। डिजायर्स के अच्छे लाइन है तो बड़े महत्वाकांक्षी, बड़े महत्वाकांक्षी, ज़बरदस्त थंब है तो व्यक्तिगत व्यक्ति व्यक्तिगत रूप से आप बहुत शानदार पर्सनैलिटी के हैं, समझदारी के लोग काफ़ी अच्छे समझदार हैं। फिंगर पर गैप है तो इंडिकेट करिए थोड़े खर्चीले प्रवृत्ति के हैं। फिंगर पर खड़ी रेखा बता रही है जातक दिल के बड़े अच्छे हैं, करे अच्छी धार्मिक आस्था है। सैटर्न फिंगर लंबे है तो मेहनती है, सूर्य फिंगर हिम्मत को बता रहा है, बुद्ध फिंगर फर्स्ट बैलेंस तक है। तो कम्युनिकेशन स्किल वाइज भी बहुत प्रबल है।
बृहस्पति बढ़िया है तो वैल्यू मान सम्मान मिलेगा, यहाँ से दबाव है तो व्यक्ति मेहनती। भाग्य रेखा ठीक ठाक सी बन रही है तो भाग्य का साथ मिलेगा। लाइन ऑफ एजुकेशन अच्छा है, समझदार है। सूर्य रेखा और थोड़ी सार्थक हो जाती तो फिर तो मजा ही था। सन मरकरी अच्छी है तो बुद्धि वेग से कार्य करते हैं। दोनों मंगल बढ़िया है तो एनर्जेटिक तो है ही आप। एनर्जी, पराक्रम, समर्पण, कोई डाउट वाली बात ही नहीं है। जबरदस्त आपका चंद्रमा, ये चंद्रमा क्या बताता है? जातक की स्टेबिलिटी को बताता है। जातक बहुत स्टेबल है, बहुत ज़्यादा स्टेबल है, बहुत ज़्यादा। ये मैं देख पा रहा हूँ, समझ पा रहा हूँ। इसके उपरांत भाग्य रेखा के बारे में बता ही दिया, थोड़ी बहुत सामान्य ठीक ठाक थी, बहुत अच्छी भी नहीं थी। बाकी 36 वर्ष के बाद की भाग्य रेखा बेहतर, आगे भी ठीक चल रही है। मतलब आपको शारीरिक श्रम करना पड़ेगा, मेहनत करना पड़ेगा, जीवन पर तरक्की है तो चूंकि अच्छे परिवार से तो खास दिक्कतें नहीं होंगी। तो ये था इनका तरीका पूर्णतः विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद है लाइक कर दे, कमेंट कर सब्सक्राइब कर दे। अगर आप व्यक्तिगत रूप से मेरे साथ रेखा दिखा के सही जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं, हमारा WhatsApp डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।